Hello students, welcome to my YouTube channel biology classes. So students, आज की क्लास में हम लोग डिस्कशन करेंगे शैवाल तथा कवक में अंतर। इससे पहले वाले क्लासेस में हम लोगों ने पढ़ा था कि शैवालों का क्लासिफिकेशन क्या है, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ एल्गी, शैवालों के वर्गीकरण के बारे में क्या किए थे, अध्ययन किए थे। और उसमें मैं बेसिकली बताया था कि शैवाल के कितने वर्ग होते हैं, कितने वर्ग में इसको बांटा गया और कौन-कौन से वर्ग में कौन-कौन से शैवाल आते हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने क्या किया था तो पिछले वाले क्लासेस में डिस्कशन किया था। बट आज की क्लास में हम ये देखेंगे कि शैवालों का जो वर्गीकरण की बात का जो लेक्चर है, इसमें हम ये देखेंगे कि शैवाल और कवक में अंतर क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। और इसके बाद हम पढ़ेंगे इसी में शैवालों का आर्थिक महत्व क्या है। तो ये दोनों टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को बीच में छोड़ के मत जाइएगा और नोट्स बना लीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर लीजिए और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हमारे वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले प्राप्त हो सके। सो स्टूडेंट, चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा टॉपिक है वो है शैवाल तथा कवक में क्या चीज़, तो शैवाल तथा कवक में अंतर। अगर हम इसमें बात करें तो यहाँ पे दो कॉलम बनाए हैं, एक साइड लिखा गया है शैवाल और दूसरे साइड लिखा गया है कवक। ठीक है, शैवाल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एल्गी बोलते हैं, और कवक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, फंजाई बोलते हैं। ठीक है, अगर हम शैवाल की बात करें तो सबसे पहली बात इसमें बताएंगे कि शैवाल जो होते हैं ये स्वपोषी होते हैं। शैवाल क्या होते हैं, तो शैवाल जो होते हैं ये स्वपोषी होते हैं। और कवक क्या होते हैं, तो कवक जो होते हैं ये क्या होते हैं, परपोषी होते हैं। पहली पॉइंट सबको समझ में आ गया, शैवाल क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं, और कवक क्या होते हैं, परपोषी होते हैं। अब स्वपोषी परपोषी इसके बारे में तो आप लोग को पता ही होगा। अब दूसरी पॉइंट क्या है, इन्हीं क्लोरोफिल पाया जाता है। किसमें, शैवाल में जो होता है क्लोरोफिल पाया जाता है और कवक में क्लोरोफिल जो होता है नहीं पाया जाता है। ठीक है, शैवाल में क्या होते हैं, शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है, कवक में क्लोरोफिल जो होता है नहीं पाया जाता है। उसके बाद इसमें क्या बताएंगे, नेक्स्ट पॉइंट बताएंगे, शैवालों की कोशिका भित्ति सेलुलोज का बना होता है। ठीक है, शैवाल की जो सेलवाल होता है, कोशिका भित्ति होता है, किसका बना होता है, सेलुलोज का। और कवक की जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन का बना होता है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइनिंग है ये कि शैवाल में जो कोशिका भित्ति होता है वो किस चीज़ का बना होता है, तो आप बताएंगे कि शैवाल में पाए जाने वाला जो कोशिका भित्ति होता है वो सेलुलोज का बना होता है, जबकि कवक में पाए जाने वाले जो सेलवाल होते हैं वो किसका बना होता है, काइटिन का बना होता है। अगर हम इसके अगले पॉइंट की बात करें तो अगला पॉइंट क्या बता देंगे, शैवाल में मंड के रूप में क्या होता है? तो शैवाल में जो भोजन होता है वो मंड के रूप में क्या रहता है? संचित रहता है। शैवाल में जो भोजन होता है वो किस रूप में संचित रहता है? तो मंड के रूप में संचित रहता है। लेकिन कवकों में जो भोजन होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में क्या होता है? संचित रहता है। किस रूप में? ग्लाइकोजन के रूप में क्या होता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में क्या होता है? संचित रहता है। उसके बाद इसके अगले पॉइंट की तरफ बढ़े तो अगला पॉइंट क्या हो जाएगा? शैवाल में प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है। आपको पता है कि जब इसमें स्वपोषी होंगे तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करेंगे। जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करने के लिए इनको प्रकाश की आवश्यकता होती है। तो शैवालों में प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश की क्या होती है? तो प्रकाश की आवश्यकता होती है। कवकों में प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि ये क्या होते हैं? परपोषी होते हैं, ये स्वपोषी नहीं होते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते, इसलिए इसमें प्रकाश को से कुछ लेना देना नहीं होता है। तो इसमें प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण होता ही नहीं है। पांचवा पॉइंट बता देंगे, शैवालों का सुकाय तंतुमय या वास्तविक मृदुतक का क्या होता है? बना होता है। सुकाय के बारे में मैंने बताया था, जिसमें जड़ तना पत्ती ये सब क्या होता है? पूर्ण से विकसित नहीं होता है। कवकों का जो सुकाय होता है वो कवच तथा आभासी मृदुतक का क्या होता है? बना होता है। ठीक है, तो ये इसकी क्या हो जाएंगे? अगली पॉइंट हो जाएगी कवक जाल। तो कवकों का सुकाय कवक जाल तथा आभासी मृदुतक का क्या होता है? बना होता है। तो ये बात रही कवक और शैवाल में क्या चीज़, तो कवक और शैवाल में अंतर की बात रही। अब हम आगे देख लेते हैं शैवालों का क्या चीज़, तो शैवालों का अब आर्थिक महत्व के बारे में हम क्या करेंगे? डिस्कशन करेंगे। तो अगर हम बात करें शैवालों का आर्थिक महत्व के बारे में तो उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ एल्गी। अब पता होना चाहिए कि जो शैवाल होते हैं, जैसे हम लोगों ने बैक्टीरिया का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़े थे, वैसे हम क्या पढ़ेंगे यहाँ पे? एल्गी का पढ़ेंगे। तो एक लाभदायक होगा, दूसरा क्या हो जाएगा? हानिकारक हो जाएगा। तो शैवालों में दो आर्थिक महत्व क्या होते हैं? निम्नलिखित होते हैं। पहला लाभदायक यानी यूजफुल इंग्लिश में कहते हैं, दूसरा क्या हो जाएगा? हानिकारक, इसको इंग्लिश में हार्मफुल कहते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि शैवालों का लाभदायक में इसका क्या योगदान है, शैवाल को लाभदायक में इसका क्या उपयोग करते हैं, इसके बारे में हम क्या करेंगे? डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले अगर शैवालों में हम देखें लाभ, अगर देखें शैवालों का लाभ देखें तो सबसे पहले किस क्षेत्र में देखेंगे? तो शैवाल खाद्य के रूप में यानी एल्गी एज फूड। तो इसको खाद्य के रूप में हम क्या उपयोग करते हैं, इसके बारे में हम क्या करते हैं, इसके बारे में हम बेसिकली डिस्कशन करते हैं। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट है कि शैवालों में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज पदार्थ एवं विटामिन्स ए, बी, सी प्रचुर मात्रा में क्या होता है, पाया जाता है। मतलब जो शैवाल होते हैं, शैवाल में प्रोटीन्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, खनिज पदार्थ होते हैं और इनमें vitamin A, vitamin B, vitamin C जो होता है इसमें क्या होता है, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ठीक है, अब सिंपल सी बात है कि जब इसमें विटामिन और कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन वगैरह खनिज सब पाया जाएगा तो बेसिकली इसको हम खाने के यूज़ में कर सकते हैं, इसका यूज़। इसलिए शैवालों को हम क्या करते हैं, भोजन के रूप में उपयोग करते हैं और ये सब पाए जाने के कारण हम इसको क्या करते हैं, भोजन के रूप में इसका क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। आगे की तरफ बढ़ लेते हैं, आगे क्या बताएंगे, जैसे थियोफाइसी वर्ग के शैवाल पोरफाइरा जापान में इसको खाया जाता है। मतलब एक थियो, थियोफाइसी जो होता है एक वर्ग है, जब मैं आपको बताया था आ, मतलब शैवालों का वर्गीकरण पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि जो फियोफाइसी है, फियोफाइसी एक प्रकार का क्या होता है, वर्ग है। इसमें आने वाले जो शैवाल होते हैं वो क्या होता है, पोरफाइरा होता है। तो पोरफाइरा जो होता है इसका यूज़ किया जाता है खाने में, वो भी कहाँ, तो जापान में। सॉरी, यहाँ खाका लिखा गया है तो यहाँ क्या होता है, खाया जाता है। ठीक है, तो फोरफाइरा जो होता है, पोरफाइरा को हम जापान में क्या करते हैं, यूज़ किया जाता है वो भी खाने में। और ये पोरफाइरा जो होता है किस वर्ग के शैवाल होते हैं, तो ये हो जाएगा फियोफाइसी वर्ग के। ठीक है, उसके बाद पोरफाइरा अम्बिलिकस जो होते हैं तथा पोरफाइरा और फारफोरेटा मुख्य रूप में से क्या होते हैं, तो विभिन्न देशों में भी इसका रूप में उपयोग करते हैं। मतलब पोरफाइरा अम्बिलिकस ये क्या है, शैवाल के नाम है, और पोरफाइरा और परफोरेटा मुख्य रूप से विभिन्न देशों में क्या करते हैं, इसका उपयोग करते हैं। ठीक है, इन दोनों का क्या करते हैं, अन्य देश में भी इसका उपयोग करते हैं। जापान में अगर देखें तो जापान में, जापान तथा निकटवर्ती देशों में क्या करते हैं, तो एलेरिया, अलवा और सारगासम, लेमेनेरिया आदि शैवाल को क्या करते हैं, साग के रूप में किया जाता है। मतलब कुछ ऐसे भी शैवाल होते हैं जिनको खाने में साग के रूप में करते हैं। तो वो शैवाल कौन कौन से है, जैसे एलेरिया हो जाएगा, अलवा हो जाएगा और क्या हो जाएगा, सारगासम हो जाएगा, लेमिनेरिया हो जाएगा आदि। इन सभी प्रकार के शैवालों को शाक के रूप में यूज करते हैं। कहाँ, तो जापान और उससे निकटवर्ती देशों में। तो जापान और निकटवर्ती देशों में यूज़ होने वाले शैवाल जो किस रूप में करते हैं, शाक के रूप में करते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, एलेरिया हो जाएगा, अलवा हो जाएगा और सारगासम हो जाएगा, लेमिनेरिया हो जाएगा। ये सब शैवाल जो होता है जापान और निकटवर्ती देशों में साग के रूप में इसका क्या करते हैं, बेसिकली यूज़ करते हैं। आगे बढ़ लेते हैं इसके।
उसके बाद देखें तो लेमिनेरिया नामक शैवाल जो होते हैं, इससे क्या होते हैं, आयोडीन क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं। तो लेमिनेरिया नामक जो शैवाल होते हैं, ये आयोडीन क्या करता है, तो आयोडीन को भी ये क्या करता है, उत्पन्न करता है। अलवा को प्रायः क्या कहते हैं, समुद्री सलाद कहते हैं। अब आपसे पूछा जाए कि बताइए वह कौन सा शैवाल है जिन्हें समुद्री सलाद के नाम से जाना जाता है, तो अलवा को, अलवा को क्या कहते हैं, तो अलवा को समुद्री शैवाल के क्या, शैवाल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये तो बात रही खाद्य, मतलब इसका खाने में यूज़ क्या था। तो अब देख लेते हैं कि उद्योगों में शैवाल का क्या उपयोग है। तो शैवालों से अनेक उत्पादों की क्या करते हैं, प्राप्ति करते हैं। मतलब शैवाल का बेसिकली यूज़ करके हम अन्य प्रकार के पदार्थों का क्या करते हैं, उत्पत्ति करते हैं। जैसे पहला क्या है, अगार अगार। तो अगार अगार एक शैवाल का नाम है। इसका यूज़ बेसिकली कहाँ करते हैं, किससे करते हैं, देखिए यह जेली के समान जटिल पॉलीसैकेराइड्स होता है। मतलब यह एक जेली के समान क्या होता है, तो जटिल पॉलीसैकेराइड होता है, जिसे रोडोफाइसी, रोडोफाइसी के अनेक शैवाल, रोडोफाइसी क्या है, तो एक प्रकार का क्या है, वर्ग है। तो रोडोफाइसी वर्ग के अनेक शैवाल जैसे ग्रेसिलेरिया हो जाएगा, जेलिडियम हो जाएगा और जिगार्टिन हो जाएगा, फिलोफोरा आदि शैवाल से क्या करते हैं, इसको प्राप्त करते हैं। एगार अगर आपसे पूछा जाए एगार एगार जो होता है यह किस वर्ग के शैवाल से प्राप्त करते हैं, तो बताएंगे कि रोडोफाइसी वर्ग से। और रोडोफाइसी वर्ग की किस शैवाल से बताते हैं, तो ये बताएंगे ग्रेसिलेरिया हो जाएगा, जेलिडियम हो जाएगा, जिगार्टिन हो जाएगा, फिलोफोरा हो जाएगा आदि शैवाल से क्या करते हैं, इसको प्राप्त करते हैं। ठीक है, अगर हम आगे बात करें इसमें तो अगार का उपयोग जो होता है प्रयोगशाला में भी करते हैं। तो अगार अगार का उपयोग प्रयोगशाला में संवर्धन माध्यम को तैयार करने में इसका क्या किया जाता है, यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब हम इसके आगे की तरफ पॉइंट देख लेते हैं। आगे क्या है दूसरा, देखिए दूसरा इसमें सवाल क्या हो जाएगा, एल्जिनेट। एल्जिनेट क्या है, तो एल्जिनेट जो होता है यह एल्जी, हाँ एल्जिनिक अम्ल से क्या, अम्ल के लवण से होते हैं। मतलब इसका प्राप्त कहाँ से करते हैं, तो यह एल्जिनिक अम्ल के लवण से ही होते हैं। और यह भूरे शैवाल के होते हैं, जैसे फियोफाइसी को कोशिका भित्ति में पाए जाते हैं। आपको पता है कि फियोफाइसी क्या है, तो फियोफाइसी एक वर्ग है, शैवाल के वर्ग है, और यह भूरे शैवाल के कोशिका भित्ति में क्या होते हैं, बेसिकली पाए जाते हैं। अगर हम इसके उपयोग की बात करें, इसके यूज़ की बात करें, तो इसके यूज़ क्या, जरा इसके यूज़ को देख लेते हैं। तो इसका जो यूज़ है, यूज़ क्या हो जाएगा, औषधि के निर्माण में, यानी इसका हम यूज़ कहाँ कर लेते हैं, औषधि के निर्माण में करते हैं। दूसरा कहाँ करते हैं, प्लास्टिक उद्योग में करते हैं। तीसरा कहाँ करते हैं, अग्नि निरोधक वस्त्र के निर्माण में करते हैं। और चौथा कहाँ करते हैं, कपड़ों की छपाई में करते हैं। और रबड़ उद्योग में क्या करते हैं, बेसिकली हम इसका क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। किसका, एल्जीनेट का। ठीक है, तो ये किस में था, ये व्यवसाय में था।
तो अब हम पढ़ेंगे कि कैराजिनिन कैराजिनिन क्या है? तो कैराजिनिन जो होता है यह भी एक प्रकार का शैवाल होता है, ठीक है। अब तक हम सिर्फ यूज़फुल एल्गी के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब कि जो लाभदायक शैवाल है उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। अभी हानिकारक शैवाल के बारे में पूरा बचा हुआ ही है। तो बारी बारी से हम क्या करेंगे, एक एक करके थोड़ा थोड़ा करके हम क्या करेंगे, इसका डीपली जो है कि अध्ययन कर लेंगे और आप लोग अच्छे से बढ़िया से इसको नोट्स बना। चलिए हम बात करते हैं कि आज का जो, आज के लिए बस इतना ही रहेगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। चलिए आज के डीपीपी के बारे में बात कर लेते हैं कि आज का डीपीपी क्या है। तो आज का जो डीपीपी है, तो डीपीपी का मतलब आपको पता है डेली प्रैक्टिस पेपर। तो डेली प्रैक्टिस पेपर में कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, एक दो लोगों ने उसका आंसर दिया था, बाकी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देते ही नहीं हैं। चलिए देख लेते हैं कि आज का डीपीपी क्या है। तो सबसे पहला प्रश्न है, किस शैवाल को, किस शैवाल को भूरे रंग के शैवाल कहते हैं? बहुत आसान क्वेश्चन पूछे हैं। अगर आप कल का लेक्चर एकदम अच्छे से देखे होंगे, ध्यान से देखे होंगे तो आप बता सकते हैं, आराम से बता लेंगे कि किस शैवाल को भूरे रंग के शैवाल को कहते हैं, किस शैवाल को भूरे रंग का शैवाल कहते हैं, ठीक। और इसका जो दूसरा प्रश्न है क्या हो जाएगा, तो दूसरा प्रश्न हो जाएगा फियोफाइसी वर्ग के शैवाल में भोजन किस रूप में क्या होता है, संचित होता है। तो फियोफाइसी वर्ग में पाए जाने वाले जितने भी शैवाल होते हैं उन शैवाल में जो भोजन होता है वह किस रूप में क्या होता है, संचित होता है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें बताएंगे।